Hello, very good evening to all of you, dear students, my friends, और जो लोग भी यूट्यूब पे ये वीडियो देख रहे हैं, इस नए वीडियो के साथ मैं फिर से शामिल हुआ। आज एक नए वीडियो को हम लोग यहाँ पढ़ेंगे, समझेंगे एक नए टॉपिक को इस वीडियो में, GROUP FACTOR THEORY OF INTELLIGENCE। पिछले क्लास में हमने जो समझा था वो इंटेलिजेंस से रिलेटेड क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, किसी बच्चे का आईक्यू कैसे निकालते हैं और वो किस लेवल में होगा, किस सीरीज में होगा, उसको चेकआउट किए। अब हम जानेंगे अलग-अलग लोगों ने जो इंटेलिजेंस को लेकर अपनी अपनी थ्योरी प्रस्तुत की, उनके बारे में समझेंगे और जानेंगे। तो आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पे जिसका नाम है टीचर सिलेक्ट एकेडमी, और मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका मेंटर गुफरान आलम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं GROUP FACTOR THEORY OF INTELLIGENCE, जैसा कि बोर्ड पे आप देख पा रहे हैं। GROUP FACTOR THEORY OF INTELLIGENCE को हिंदी में कहेंगे बुद्धि का समूह कारक सिद्धांत। समूह कारक की बात हो रही है। ये कारक वर्ड कई जगह आपको मिलेंगे, यूनी फैक्टर में भी मिलेंगे, बाई फैक्टर, ट्राई फैक्टर, ऐसे कई जगह कारक शब्द का प्रयोग होगा। तो अलग-अलग सिद्धांत है, अलग-अलग सिद्धांतों की चर्चा एक-एक करके करेंगे। पहले इसको देखते हैं, पहले इस थ्योरी के बारे में जरा सा कंसेप्ट बिल्डअप कर ले कि GROUP FACTOR THEORY OF INTELLIGENCE का कंसेप्ट किसने प्रस्तुत किया। CTET में तो अभी तक ये क्वेश्चन एक बार भी नहीं पूछा गया है। नेट के एग्जाम में, साइकोलॉजी वगैरह में या एजुकेशन में ये क्वेश्चन कई बार आ चुके हैं कि GROUP FACTOR THEORY OF INTELLIGENCE का कंसेप्ट किसने दिया, तो बर्ट ने प्रस्तुत किया था। बर्ट और वर्नन की थ्योरी अलग से पढ़नी है हमें साइकोलॉजी में। तो बर्ट ने प्रस्तुत किया इसका कंसेप्ट, और इस थ्योरी को किसने प्रस्तुत किया, तो थर्स्टन ने। दोनों नाम अलग-अलग है, ध्यान रखना है। सवाल के पूछने के नेचर पे डिपेंड करता है कि हमारा आंसर क्या होगा। अगर कंसेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन हो तो आपका आंसर बर्ट होना चाहिए, और जब थ्योरी से रिलेटेड क्वेश्चन हो कि इस सिद्धांत को किसने दिया था, सिद्धांत की संकल्पना बर्ट ने प्रस्तुत किया, कंसेप्ट यानी संकल्पना होती है, और इस सिद्धांत को प्रस्तुत किया थर्स्टन ने। याद हो गया, बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, थोड़ा सा आप माइंड अप्लाई कीजिएगा जरा सा, और साथ ही साथ आपको क्लास में ही सब चीजें क्लियर हो जाएंगी इसी शॉर्ट वीडियो में, साथ साथ समझते भी चलेंगे। अब ये क्वेश्चन कई बार सीटीईटी में आ चुके हैं कि प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज किससे संबंधित है, तो हम GROUP FACTOR THEORY में ही हम प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज की चर्चा करते हैं, यानी प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज को देने वाला कोई और नहीं, कौन है, हमारे थर्स्टन है। यानी कि जिस, जिन्होंने इस थ्योरी को प्रस्तुत किया वही प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज की बात करते हैं, यानी कि प्राथमिक मानसिक योग्यता।
ये क्वेश्चन CTET में दो या तीन बार अब तक आ चुके हैं, थोड़ा सा आप इसको ध्यान दीजिएगा, अगर आप प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे आपको मिल जाएगा। तो प्राइमरी मेंटल एबिलिटी को किसने प्रस्तुत किया? थर्स्टन ने प्रस्तुत किया। प्राइमरी मेंटल एबिलिटी को किस नाम से और जाना जाता है? तो group factor theory of intelligence से कनेक्टेड है ये। अब हम जानेंगे कि थर्स्टन ने इंटेलिजेंस के कुल कितने प्रकार बताए। बिल्कुल कंफ्यूजन की जरूरत नहीं है आपको, यहाँ बोर्ड पे जो भी कंटेंट चीजें पढ़ाई जाएगी, समझाई जाएगी, वो 99% ऑथेंटिक होने की चांसेस पूरे रहेंगे। 99% ऑथेंटिक मिलेगा और आपको इस ट्रिक के साथ कि आप साथ साथ कैसे याद कर ले उसको भी देखना और समझना होगा। टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस में पहला आप देख पा रहे हैं वर्बल इंटेलिजेंस। वर्बल जैसा कि नाम से जाहिर है, शाब्दिक बुद्धि बोलते हैं, जो शब्द से होता है, यानी कि शब्द संग्रह जिसके पास जितना ही बेहतर होगा, वर्ड कलेक्शन वगैरह, और उसकी डिलीवरिंग करने की कैपेसिटी जितना ही बेहतर होगी, वो लोग वर्बल इंटेलिजेंस वाले लोग होते हैं। जैसे टीवी पे जो भी होस्ट और एंकर्स होते हैं, जो भी बोलते हैं, इतनी अच्छी लगती है उनकी आवाज, यूँ लगता है जैसे सुनते ही रहे। और टीवी चैनल्स पे जो लोग काम कर रहे हैं, न्यूज चैनल पे जो लोग न्यूज अपना डिलीवरी दे रहे हैं, वो लोग भी इसमें। किसी मंच पे जो एंकर होता है, जो पूरे प्रोग्राम को होस्ट करता है, वो भी वर्बल इंटेलिजेंस के एग्जाम्पल में शामिल है। यानी कोई भी आदमी जो व्याख्याता हो, टीचर भी इसमें शामिल है। सारे टीचर्स की मैं बात नहीं कर सकता, लेकिन मैक्सिमम टीचर में वर्बल इंटेलिजेंस पाया जाता है। उसके कम्युनिकेशन में वो स्किल होती है, वो अट्रैक्शन होता है जो लोगों को सुनने में काफी पसंद आता है। वर्बल इंटेलिजेंस में वो लोग शामिल होंगे जिनके पास बोलने की बहुत अच्छी योग्यता हो और उसी योग्यता के बदौलत उनकी जीविकापार्जन चल रही है, अपनी दुनिया में नाम कमा रहे हैं वो। जितने भी फिल्म इंडस्ट्री में काम करने वाले लोग हैं जिनकी डायलॉग डिलीवरी बहुत अच्छी है, वो सब वर्बल इंटेलिजेंस वाले लोग हैं। अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, ये सब जो नाम सुनते हैं आप, जिनकी डायलॉग डिलीवरी बेस्ट मानी जाती है, वर्बल इंटेलिजेंस के एग्जाम्पल हैं। डायलॉग डिलीवरी का, पर्सन की बात नहीं कर रहा हूं मैं, पर्सन वो जो जिस तरह की पर्सनालिटी है वो अलग इंटेलिजेंस को प्रेजेंट करता है, लेकिन जो उनकी डायलॉग डिलीवरी है, कम्युनिकेशन है, वो मैं बात कर रहा हूं वर्बल इंटेलिजेंस से संबंधित है। उम्मीद करता हूं इतने एग्जाम्पल से आप जरूर समझ गए होंगे। सेकेंड टॉपिक पे आते हैं, सेकेंड इंटेलिजेंस के टाइप पे, वर्ड एसोसिएशन इंटेलिजेंस, यानी कि शब्द संग्रह बुद्धि।
जो लोग पोएट होते हैं, राइटर होते हैं, गाना वगैरह लिखते हैं या जो कुछ भी करते हैं, आ, लेकिन जिनकी शब्द संग्रह बेहतर हो, कहते हैं ना वर्ड कलेक्शन बहुत ही जबरदस्त है कुछ लोगों के पास, उनके बोलने के अंदाज से लगता है कि इनके पास वर्ड कलेक्शन और टफ वर्ड या मिला जुला शब्द बहुत बेहतर है उनके पास स्टॉक, तो वो शब्द संग्रह वाले लोग होते हैं। इसमें राइटर हो सकते हैं, पोएट हो सकते हैं, कोई नैरेटर हो सकता है, जैसे कहानी की व्याख्या करने वाला कोई व्यक्ति नैरेट करता है उसे अपने शब्दों में, तो उसके पास भी शब्द संग्रह काफी अच्छे होते हैं। तो ये दो तीन एग्जाम्पल आपके काम आ सकते हैं। जो लोग फिलोसोफर होते हैं, जो लोग एजुकेशनिस्ट हैं, बड़े बड़े शिक्षाविद, जो लोग फिलोसोफर रह चुके हैं, एजुकेशनिस्ट में राधा कृष्णन का नाम आ सकता है, डॉक्टर जाकिर हुसैन का नाम आ सकता है, महात्मा गांधी का नाम आ सकता है। ये लोग एजुकेशनिस्ट थे और जब वो कहीं मंच पे लोगों के सामने अपने भाषण को प्रस्तुत करते थे, भीड़ लग जाती थी लोगों को सुनने और देखने के लिए कि आज गांधी की स्पीच होने वाली है, यानी कि उनके शब्द संग्रह और उनके विचारों को हम सुनेंगे। तो ये सब वर्ड एसोसिएशन में वो इंटेलिजेंस वाले लोग शामिल हो सकते हैं, जिनके पास शब्द भंडार हो, बोलने में वो जाहिर हो और जो डिलीवरिंग स्टैंडर्ड हो बहुत काफी बेहतर हो, तो शब्द संग्रह वाले व्यक्ति माने जाते हैं। थर्ड टर्म आप देख पा रहे हैं तीसरे टाइप में, सीमेंटिक, सीमेंटिक इंटेलिजेंस। यहाँ डॉट दिया गया है इंटेलिजेंस की जगह पे। तो सीमेंटिक इंटेलिजेंस की अगर चर्चा करते हैं तो इसको हम हिंदी में अर्थगत कहते हैं, जिसका कुछ अर्थ स्पष्ट हो। अर्थगत बुद्धि वाले लोग सीमेंटिक्स कहलाते हैं। जैसे किसी स्थान विशेष से संबंधित हो, स्थान विशेष से संबंधित होने का मतलब गाँव देहात क्षेत्रों में स्थान विशेष को समझ के उसके बारे में जानकारी देना, मिट्टी देखकर उसकी पहचान कर लेना, फसलों को, फसलों के रंगों को देखकर उसके अर्थ को स्पष्ट कर लेना, ये सब चीजें जो लोग नेचर से जुड़े होते हैं, चीजों को सिर्फ देख के उसका अर्थ का अंदाजा लगा लेते हैं, मतलब उससे कम्युनिकेट कर पाते हैं किसी भी वे में, और उसकी बातों को, उसके रंग हाव भाव को समझने लगते हैं, तो कहा जाता है कि उनमें सीमेंटिक इंटेलिजेंस पाया जाता है, जो अर्थ को प्रकट करने की क्षमता रखते हैं। कोई भी व्यक्ति हो सकता है इसमें जो अर्थ को प्रकट करने की क्षमता रखे, चीजों और स्थितियों को देखकर समझकर उसे अर्थगत यानी अर्थ स्पष्ट करके प्रस्तुत करने की क्षमता रखने वाला व्यक्ति। तो ये होता है सीमेंटिक इंटेलिजेंस वाले लोग। फोर्थ नंबर पे देख रहे हैं जिनमें न्यूमेरिकल इंटेलिजेंस होती है। यहां न्यूमेरिकल से क्या मतलब है?
सांख्यिकी या आंकिक दोनों नाम हो सकते हैं, सांख्यिक भी कह सकते हैं, संख्या से संबंधित है, और आंकिक भी कह सकते हैं। यानी जिन लोगों में मैथमेटिकल यानी अंकों का खेल जिनको समझ में आता है, अंकों के साथ उनका तालमेल बहुत अच्छा हो, मैथमेटिक्स काफी अच्छी हो, थ्योरी वगैरह प्रोड्यूस किए हो, उन लोगों में न्यूमेरिकल इंटेलिजेंस पाया जाता है। किसी भी मैथमेटिशियन का नाम ले सकते हैं, साइंस साइंटिस्ट वगैरह का नाम ले सकते हैं, इसमें वैज्ञानिक वगैरह भी आ सकते हैं, इंजीनियर आ सकते हैं, आर्किटेक्ट हो सकते हैं, वो सब लोगों में न्यूमेरिकल इंटेलिजेंस पाई जाती है। एक सामान्य व्यापारी जो रोज पैसों का लेन देन करता हो, अपना व्यापार करता हो, उनमें भी न्यूमेरिकल इंटेलिजेंस होती है। सुनार की दुकान पे बैठा व्यक्ति जो परसेंटेज वगैरह बहुत आसानी से आपको निकाल के बहुत जल्दी जल्दी बताता है और कई चीज तो मौखिक ही बता देता है, उसके लिए उसे कैलकुलेटर लेने की जरूरत नहीं पड़ती। क्यों? क्योंकि उस व्यक्ति में न्यूमेरिकल एबिलिटी है। ये सब चीज आपने देखा समझा होगा, बस रिलेट कर लीजिए, समझ पाएँगे। न्यूमेरिकल इंटेलिजेंस में मैथमेटिशियन आ सकते हैं, रामानुजन है और बाकी लोग भी हिंदुस्तान के बड़े बड़े मैथमेटिशियन जिन्होंने जीरो दिया, आर्यभट्ट, वो भी हमारे न्यूमेरिकल इंटेलिजेंस का हिस्सा है, उनमें भी न्यूमेरिकल इंटेलिजेंस है। लैग्रांज का थ्योरम आप पढ़ते हैं या बाकी किसी का भी थ्योरम पढ़ेंगे तो वो न्यूमेरिकल इंटेलिजेंस में शामिल होंगे। जो मैथमेटिकली स्ट्रांग लोग होते हैं न्यूमेरिकल इंटेलिजेंस वाले लोग होते हैं। इंजीनियरिंग, आर्किटेक्ट, ये सब मैथमेटिक्स के इस्तेमाल से ही पॉसिबल हो पाता है। केमिस्ट्री वाले लोग, उनमें भी न्यूमेरिकल इंटेलिजेंस अच्छी होती है, चूंकि मात्राओं को देखना, करना, रिसर्च वगैरह में बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, तो वो न्यूमेरिकल इंटेलिजेंस वाले लोग हैं। इतना एग्जाम्पल काफी होगा समझने के लिए। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं तार्किक बुद्धि वाले लोगों की, जो हर चीज के पीछे एक तर्क, एक कारण को प्रस्तुत करते हैं या किसी कारण की डिमांड करते हैं। ये होते हैं रीजनिंग इंटेलिजेंस वाले लोग। जैसे सूरज पूरब से उगता है, ये लाइन अपने आप में पर्याप्त नहीं है जब तक हम इसके साथ जोड़े नहीं, क्योंकि जो हमारा अर्थ का रोटेशन है सूरज के प्रति, तो वो सुबह के दौरान यानी रोटेट करके जो सुबह के दौरान वो सूरज के सामने होती है, तो वो पूरब दिशा की ओर सूरज प्रतीत होता है हमारे इस जमीन पे। तो वो चीजों के कारण को प्रेजेंट करता है, दिन और रात क्यों होते हैं, क्यों को प्रेजेंट करना तार्किकता की पहचान है। ये लोग वकील होते हैं, जज बन जाते हैं, इतना तर्क करते हैं, हर चीज के पीछे एक कारण को ढूंढना, कार्य कारण का पता लगाना, रिसर्चर बन जाते हैं, जिसको हम शोधकर्ता बोलते हैं, रिसर्च करने वाले लोग, रीजनिंग एबिलिटी से वो लोग बन जाते हैं। वैज्ञानिक जितने भी है वो सब रीजन पे चलते हैं, कारण पे, तर्क पे। जैसे आपसे पूछा जाए या मैं बताऊं, कोई पूछे कि आपका पसंदीदा भोजन क्या है, तो मैं कहूं कि मेरा पसंदीदा भोजन भिंडी है, रोटी है, ऐसा खाना मुझे अगर पसंद है तो ये एक लाइन कह देना कि मुझे भिंडी और रोटी खाना पसंद है, पर्याप्त नहीं है, जब तक कि मैं क्योंकि ना लगाऊँ इसमें, कारण स्पष्ट ना करूँ कि मुझे क्यों पसंद है, तब तक मैं लॉजिकल बातें नहीं कर रहा हूँ। इसलिए इंटरव्यू वगैरह में आप अक्सर सुनते होंगे कि आप जो कुछ भी बताओ सामने वाले को, जो कुछ भी एक्सप्लेन करना हो उसमें उसके लॉजिक को ज़रूर प्रेजेंट करना चाहिए कि ये चीज, जैसे मुझे मैथमेटिक्स पढ़ना पसंद है क्योंकि मैं साइकोलॉजी पढ़ाता हूं, क्योंकि, अगर ये क्योंकि नहीं है तो सामने वाला एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन जनरेट करेगा, वो सवाल पूछेगा कि ये चीज आपको क्यों पसंद है, यानी कि आपका पहला लाइन अपने आप में पर्याप्त और कंप्लीट नहीं था, जिस कारण वो तार्किक नहीं हुआ। तो लोगों में जिनमें तर्क करने की क्षमता और तर्क करने की अच्छी बुद्धि होती है, बहुत आगे जाते हैं, फील्ड कोई भी हो। एक टीचर भी तार्किक हो सकता है, एक लॉयर हो सकता है, वकील हो सकता है, एक जज हो सकता है, एक रिसर्चर हो सकता है, इंजीनियर हो सकता है, साइंटिस्ट हो सकते हैं, जिनमें रीजनिंग करने की, तर्क करने की बहुत अच्छी पकड़ और क्षमता पाई जाती है। इस तरह से आप देख पा रहे हैं वो लोगों में रीजनिंग इंटेलिजेंस पाई जाएगी। मेमोरी इंटेलिजेंस, जिन लोगों में रोट करने की कैपेसिटी ज्यादा हो, यानी याद करने की। पंडित जी बेशक जानते होंगे, सारे मंत्रों को रट चुके होते हैं, किसी भी चीज का मंत्र मौखिक ही, बाई फोन वगैरह भी पूजा आजकल हो जा रही है, आप समझ सकते हैं कि मेमोरी कितनी अच्छी हो गई। उन लोगों में मेमोरी इंटेलिजेंस पाई जाती है। हाफिज मुस्लिम है जो कुरान को पूरा हिफ्ज कर जाते हैं, पूरे कुरान को याद करते हैं और रमजान के दिनों में पूरे महीने कुरान को एक्सप्रेस करते हैं, बोल के लोगों के बीच प्रस्तुत करते हैं, उनमें मेमोरी इंटेलिजेंस जबरदस्त होती है। गूगल बॉय का नाम सुना होगा आपने, टीवी वगैरह पे लगातार आ रहे होंगे, उस बच्चे में भी मेमोरी इंटेलिजेंस जबरदस्त है, जीनियस है वो बच्चा अपने आप में मेमोरी इंटेलिजेंस के कारण। उसकी मेमोरी बहुत अच्छी है, जो भी चीज पढ़ता और समझता है बस ऐसा लगता है उसे अस्थाई कर लिया, फ्यूचर के लिए उसके साथ अडेप्ट हो गया ऐसा महसूस होता है। तो मेमोरी इंटेलिजेंस वाले लोगों में हाफिज हो सकता है, पंडित जी हो सकते हैं, गूगल बॉय हो सकता है, और इसके साथ आपको और नाम आसपास में जो प्रस्तुत हो, जो आप जानते हो, मेमोरी इंटेलिजेंस में वो लोग शामिल हो जाएंगे। अंत में आ रहे हैं परसेप्शन, यानी इसको प्रत्यानयन बोला जाता है। परसेप्शन कहने का यहां अर्थ ये है कि किसी चीज को देखने का जो हमारा नजरिया है, जो हमारा परसेप्शन है, और जो उस चीज को देखने का आपका परसेप्शन है, दोनों डिफरेंट हो सकता है। जैसे अंधेरी रात में घर से लटकी हुई एक रस्सी या तार हमें सांप की तरह दिखाई देता है, मुझे हो सकता है कि वो सांप दिखे, लेकिन किसी और को कुछ और दिखता है, तीसरे को रस्सी दिख सकता है, चौथे को कोई डोरी दिख सकता है, किसी को इलेक्ट्रिक वायर दिख सकते हैं वो।
तो ज़रूरी नहीं है कि एक चीज़ को देखने के बाद मैं उसके बारे में क्या सोच रहा हूँ, मेरी राय क्या है, मेरा परसेप्शन क्या है, वो मेरा है। आपका परसेप्शन अलग होगा, तीसरे का परसेप्शन अलग, चौथे का परसेप्शन अलग, हर आदमी एक ही वस्तु को अलग अलग तरीके से परसेप्ट करता है। तो ये परसेप्शन कहलाता है। जो फ़िल्म का स्क्रिप्ट वगैरह लोग लिखते हैं और जो डायरेक्टर होते हैं फ़िल्म को, जो देखते होंगे बार बार ऐसे ऐसे करके चीज़ों को देख रहा होता है, परसेप्ट करता है कि अगर इस चीज़ को इस एंगल में ले तो कैसा रहेगा। वो दूसरे से पूछता नहीं है अलग अलग एंगल में लेके परसेप्ट करने की कोशिश करता है और उसके हिसाब से समझने की कोशिश करता है। ये वही परसेप्शन है। मेरे, मेरा नज़रिया किसी चीज़ के प्रति अलग है, मेरा परसेप्शन अलग है, आपका परसेप्शन अलग हो सकता है। तो परसेप्शन तो सबके साथ है, इसमें कोई विशेष इंटेलिजेंस होने की ज़रूरत नहीं, लेकिन परसेप्ट करना, अगर कुछ लोगों ने इसे इंटेलिजेंस की तरह क्रिएट कर लिया तो वो हर चीज़ को एक अलग नज़रिए से देखते हैं। जैसे एक फोटोग्राफर, एक फ़िल्म का डायरेक्टर परसेप्शन के आधार पे चीज़ों को क्रिएट करते हैं। बाहुबली पिक्चर देखा होगा, पता चला कि फ़िल्म तो एक छोटे से प्लेस पे शूट हुई थी, लेकिन ऐसे ऐसे उसमें ग्राफिक्स डाले गए। परसेप्शन ये सब है, ग्राफिक्स वगैरह का इस्तेमाल करना और चीज़ों को पहले से माइंड में विजुअलाइज करना कि कैसा होना चाहिए तो ज़्यादा बेहतर होगा, ये परसेप्शन होता है। ग्राफिक्स करने वाले लोगों में परसेप्शन अच्छा होता है। तो इस तरह से आज आपने इसमें डायरेक्टर और फोटोग्राफर वगैरह शामिल हो जाएँगे, परेशान मत होइएगा, लिख लीजिएगा। तो इस तरह से आज हमने पढ़ा इंटेलिजेंस की एक थ्योरी जिसे थर्स्टन ने प्रस्तुत किया। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको बिल्कुल याद रहेंगे, काफी है। एक दो सेकेंड उसको आप पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब आते हैं इसकी टेक्निक पे, इसे हम याद कैसे रखेंगे। सभी के फ़र्स्ट लेटर को अगर मैं लिख के यहाँ आपको समझाऊं, जैसे पहले का लेटर है V, W, S, third letter semantic S, फिर न्यूमेरिकल एन, देन रीजनिंग, फिर मेमोरी और फिर परसेप्शन। सबके फ़र्स्ट लेटर को लेकर आप एक सीक्वेंस बना सकते हैं और उसे याद रख सकते हैं। इसमें आगे पीछे होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये कोई हायरार्की नहीं है, पद का कोई अनुक्रम नहीं है। बस आप इसे इस क्रम में चाहे तो याद रखें या इसको आपस में मिलाकर आपको जो सीक्वेंस सही लगे, मज़बूत लगे, आपको याद हो जाए उसको बना लीजिए। जैसे वी डब्ल्यू एस लगातार एबीसीडी जैसा है, V W S N R M P ऐसे करके सेट कर सकते हैं। तो ये याद रखने का अपना टेक्निक है, सातों टर्म याद भी हो जाएँगे, सबके एग्जाम्पल भी आपने सेट कर लिया।
तो आज का वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और इस तरह की कोई स्पेशल अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट है किसी भी थ्योरी को लेकर तो हमें बताइए। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके साथ शामिल होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। तो आज के लिए इतना ही। बाय बाय, नमस्कार, शुक्रिया, आदाब सभी का।